Hello guys and welcome to my YouTube channel technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Realme C11 2021 के फ़ोन में अपने नेविगेशन बटन का कलर कैसे चेंज करेंगे। आप नेविगेशन बटन को लगा भी सकते हैं, उसको हाइड भी कर सकते हैं और उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं और इस सब का स्टाइल भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा ताकि आप लोगों को वीडियो अच्छी तरीके से समझ में आ जाए कैसे आपको क्या करना है। सिंपली गाइस सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है navigation bar. Navigation bar search करेंगे, यही एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। 10 मिलियन से ज़्यादा लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर चुके हैं, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। सिंपली इसको डाउनलोड करिए। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पे गो टू सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इंस्टॉल सर्विस का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। और नेविगेशन बार का ऑप्शन ऑफ है तो इसको आप यहाँ से क्लिक करके ऑन कर लेंगे और अलाउ कर देंगे। फाइनली गाइस आपके फ़ोन में ये एप्लीकेशन ओपन हो जाता है और ओपन होते ही ऑटोमेटिक आपके फ़ोन में नेविगेशन बार लग जाता है, यानी कि नेविगेशन बटन यहाँ पे वर्चुअल बटन ऑटोमेटिक यहाँ पे लग जाते हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अब इनका हाइट भी अपने हिसाब से एडजस्ट आप लोग कर सकते हैं, इसको मूव डाउन मूव अप भी कर सकते हैं। और जो इसमें काफ़ी ज़्यादा सेटिंग होती हैं, यहाँ पे देख सकते हैं इसकी पोजीशन भी जो सेट कर सकते हैं, लेफ्ट राइट कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसका बैकग्राउंड कलर अगर चेंज करना चाहते हैं, बैकग्राउंड कलर कुछ भी आप लोग यहाँ से चूज कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को मिलता है बटन कलर का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। अपने बटन का कलर जो भी रखना चाहते हैं यहाँ से आप लोग रख सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने जो पिंक यहाँ कर दिया है इसका कलर। और यहाँ पे आप लोगों को थीम का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ऊपर थीम के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ से कोई भी थीम आप लोग यहाँ से लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप बटन का स्टाइल चेंज कर देंगे, बिल्कुल एकदम नई स्टाइल में आपकी बटन हो जाती है। तो गाइस इस तरीके से इस एप्लीकेशन की मदद से काफ़ी ज़्यादा और इसमें सेटिंग दी हुई है, आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, ऑटो हाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पे पाँच सेकंड दस सेकंड जो भी लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। ऑटोमेटिक जो है दस सेकंड बाद ये बटन हाइड हो जाएंगी। और यहाँ से ये वर्क भी करती हैं, आप देख सकते हैं प्रॉपर वर्क करती हैं। मैं यहाँ पे कुछ भी प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे सब वर्क कर रही है। होम स्क्रीन पे जाना चाहते हैं तो गाइस इस तरीके से आप जो है इस एप्लीकेशन की मदद से बटन का कलर चेंज कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।